नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका में इतना बड़ा जो परिवर्तन हुआ है उसके पीछे वजहें क्या हैं, आखिर कौन है एकेडी और एकेडी के पीछे जो कोलिशन काम कर रहा है एनपीपी। और याद हो 2022 में जो बड़े पैमाने पर श्रीलंका की सड़कों में गुस्सा फूटा था राजपक्षे के पीछे, उसको बाहर निकालने के लिए उसने आखिरकार एक पॉलिटिकल शेप लिया है। लेकिन संकट आगे बहुत है श्रीलंका के सामने, उन संकटों पे हम बात करेंगे और साथ ही साथ हमारी चिंता में बना हुआ है लेबनान और फिलिस्तीन। इजराइल एक आतंकी राज्य की तरह लेबनान को निशाने पे ले रहा है, लगातार हमले जारी हैं। इन दोनों मुद्दों पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, जिस तरह से श्रीलंका में एक नया चेहरा राजनीति में आया है, अनुरा कुमारा दिसानायके, उनको कैसे आप देखते हैं, उनकी जीत को कैसे देखते हैं?
देखिए, इसमें दो चीज़ है। एक तो है कि सिर्फ अनुरा दिसानायके की न देखें, उसके साथ साथ सजित प्रेमदासा, जिसकी भी एक नई पार्टी इस चुनाव में उतरा है, वो दूसरे स्थान पे है। और जो पुराने दो पार्टियां हैं, जो कि हम 50 साल से उनको देख रहे हैं, उन दोनों पार्टी इस वक्त जो है धूमिल हो गई है, राजनीति से पूरी तरह से तो बाहर नहीं है कि अनिल विक्रमसिंघे की जो पार्टी है, जो प्रेसिडेंट की पद स्वीकार किया था, उनकी पार्टी, उनको 17% वोट मिला है, पर साफ है कि वो भी काफ़ी पीछे है।
राजनीति से बाहर है।
वो यूएनपी की प्रतिनिधित्व करते थे, बहुत दिन से उस पार्टी में थे।
जी।
और पुराने पार्टी जो एक ज़माने हम जब बच्चे थे उस वक्त से देख रहे हैं, उसको एस एल एफ पी कहते थे मेरे ख्याल से, जो बाद में एस एल पी पी बना और जो कि राजा पक्षे किसी पार्टी हो गई थी पूरी तरह से, वो पार्टी करीब करीब खत्म है।
<laughs> जी। एसएलपीपी। हम्म।
विक्रम सिंह को 17% मिला वोट मिला है, प्रेमदासा को उससे कम वोट मिला है, काफ़ी पीछे रहे, 42% इनको मेरे ख्याल से इनको 33-34% वोट मिले हैं।
हम्म।
और विक्रम सिंह है जो यूएनपी की प्रतिनिधित्व करते थे, उनको जो प्रेसिडेंट भी थे, 17% के लगभग वोट मिला है।
हम्म।
वो इसीलिए सेकंड प्रेफरेंस में उनको निकाल लिया गया था। ये दोनों के बीच में प्रतिद्वंद्विता था और जिसमें इनको 42% वोट मिला है और इसीलिए प्रेसिडेंट घोषित कर दिया गया।
जी।
इनके 3 सीट थी पार्लियामेंट में, जिसमें से वो खुद एक थे और दो है जिनको उन्हें कैबिनेट में
हम्म। जी।
जी।
शामिल किया है और शामिल करने के बाद पार्लियामेंट के लिए उन्होंने चुनाव घोषणा कर दिया है और इस चुनाव में देखना पड़ेगा कौन कितने सीट लेके आते हैं।
जी।
तो उसमें जो है भविष्य श्रीलंका का इस इस चीज़ पे निर्भर करेगा, डिपेंड करेगा कि क्या दिसानायके की सरकार जो एस एल जो एनपीपी है तो एनपीपी को क्या पूर्ण बहुमत मिलेगा या इनको भी कोalition की तरह चलना पड़ेगा, ये सवाल अभी भी है।
हम्म। हाँ, क्योंकि दिसानायकों को पॉपुलर शब्द है ए के डी, ए के डी की जीत के तौर पे देखा गया और श्रीलंका में मार्क्सिस्ट की जीत के तौर पर इनकी पहचान है देश और दुनिया में भी। जिस तरह से दो साल में श्रीलंका बदला है, दो साल में, ये बहुत ही आश्चर्यचकित करने वाला है कि एनपीपी जिस कोलिशन का अभी गठन हुआ, जब भीषण संकट में श्रीलंका गया, तो किसी ने शायद कयास नहीं किया था, कोई पॉलिटिकल पंडित ये इतना बड़ा दांव एकेडी पे लगा भी नहीं रहे थे, तो इतना बड़ा ड्रास्टिक चेंज कैसे हुआ कि विक्रम सिंघे बिल्कुल आए आउट हुए, राजपक्षे आउट हुए?
देखिए, सवाल तो ये है कि श्रीलंका में दो साल पहले 2022 में जो अपराइजिंग कहे, जिसको अरगलाया शब्द से श्रीलंका में कहता कहा जाता है स्ट्रगल, संघर्ष, वो संघर्ष ने संघर्ष में श्रीलंका का जनता सड़क पे उतरा और ये घोषणा किया कि जिस तरह से देश की राजनीति चल रही है उससे हम सहमत नहीं है, हम इसको पूरी तरह से बदलना चाहते हैं।
जी। जी, स्ट्रगल, संघर्ष।
और इसमें जो राजा पक्षे, जिनका एक हिसाब से कंप्लीट डोमिनेशन था श्रीलंका पे 2016 के बाद से ख़ास तौर से, उनमें चार भाई उस पूरा सरकार को चला रहे थे। एक प्रेसिडेंट था, एक प्राइम मिनिस्टर था, एक फाइनेंस मिनिस्टर था और एक मिनिस्टर था, उसका बेटा भी आ, सामने आ रहा था।
प्रेसिडेंट थे, एक प्राइम मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर।
तो वो सब देखते हुए और उसकी जो आर्थिक संकट थी, भयानक आर्थिक संकट थी, <clears throat> उसमें इस वक्त चर्चा नहीं करेंगे, पहले कर भी कर चुके हैं यहाँ न्यूज़ क्लिक में इन चीज़ों की।
जी।
वो वो जो ऋण से डूबा हुआ था, भारी पैमाने पे उनको उस डेट को चुकाने के लिए उनको कटौती कर रही करनी पड़ रही थी और आम जनता के जो चीज़ें सुविधाएं उपलब्ध था उसको काटना पड़ रहा था। पेट्रोल नहीं था, बिजली नहीं थी, सिलेंडर नहीं था, खरीद नहीं पा रहे थे।
बिजली नहीं थी, सिलेंडर नहीं था, कुछ नहीं था, इतना महंगा था।
तो ये और उनका जो एग्रीकल्चर है वो बैठ गया था क्योंकि फर्टिलाइज़र इंपोर्ट नहीं कर कर रहे थे। तो ये सब देखते हुए राजा पक्ष जो पक्ष के खिलाफ, उसकी परिवार के खिलाफ और उसकी पार्टी उसके खिलाफ जिस तरह से विस्फोट हुआ, विस्फोट का जो दृश्य है हमारे पास देख सकते हैं और बहुत सारे और भी दृश्य है उसमें उनकी प्रेसिडेंशियल पैलेस पे रहे ये कुछ दिन वो जो प्रदर्शनकारी थे।
जी। जी। जी जी। जी।
तो पूरी तरह से उनका शासन व्यवस्था उस वक्त ठप कर दिया गया था और उनको मानना पड़ा कि राजापक्षे की सरकार अब नहीं चलेगी।
हम्म।
उन लोग एक्चुअली भाग गए थे उस वक्त कुछ महीनों के लिए श्रीलंका के बाहर और उस वक्त विक्रम सिंह उस वक्त वहाँ पर क्या कहेंगे, कमान संभाले और कम से कम आईएमएफ से नेगोशिएट करके कुछ स्थिरता लाने की कोशिश की।
जी। उन्होंने संभाली। हम्म।
पर इस चुनाव दिखाता है कि संघर्ष जो अरगलय अरगला जो उनकी संघर्ष रहा
जी। अरगला हाँ। क्योंकि बड़ा यूनिक भी था संघर्ष जिसमें कलाकार भी थे मतलब सारा सेक्शन ग्रामीण से लेकर शहरी और खास तौर से जो नौजवान थे उन्होंने एक बिल्कुल दूसरे लेकिन सब कुछ उस समय नहीं लग रहा था लोगों को कि ये एक पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन में तब्दील होगा। दो साल में ये तब्दील हुआ।
तो ये साफ था कि जो पुराने शक्तियां जो सरकार को कब्जा कर रखे थे, जिसको फ्यूडल कह सकते हैं, जो उसकी प्लांटेशन इकोनॉमी को कंट्रोल करता था, जो उनकी बिजनेस हाउसेस है, जो ज़्यादातर व्यापारी कमर्शियल फाइनेंशियल कंपनियां हैं, उत्पादन इंडस्ट्रियल कैपिटल उस तरह से है नहीं, उनकी जो कब, कब्जा था देश के अर्थनीति पे, देश के राजनीति पे, वो करीब करीब खत्म करना इस संघर्ष के लोग चाहते थे और वही उन्होंने इस चुनाव में किया।
तो इस चुनाव में भी जो श्रीलंका की ये जो तस्वीर आई है दिसानायके के जो कोलिशन जिस कोलिशन को लीड कर रहे हैं एनपीपी तो वो दिखाई देता है कि उसने काफी काफी इलाके में अपनी बढ़त और पहुंच बनाई है।
इसमें दो चीजें निकल के आती है कि राजा पक्षे का कहीं नामो निशाना नहीं है, विक्रम सिंह का थोड़ा एक दो जगह पे कुछ मिला होगा तो होगा, पर ज्यादातर जो आपका देख सकते दिसनायके प्रेमदासा, एनपीपी दिसनायके के और एसएलपीपी सजीत प्रेमदासा की जो पार्टी है, यही दो पार्टियां करीब करीब हर जगह पे number one number two position में रहे।
जी। और प्रेमदासा। हम्म। जी।
आप वोटिंग परसेंटेज भी देखें तो पचहत्तर परसेंट इन दो पार्टियों को गई है और सबको मिला के सत्रह परसेंट गया है आपका विक्रम सिंह को और राजा पक्षे को ढाई परसेंट वोट मिला है।
जी। हम्म।
तो सोच लीजिए जो राजा पक्षे पूरा 2016 के बाद पूरा श्रीलंका को
श्रीलंका उर्फ़ राजपक्षे ही के तौर पे देखा जाता था।
देखा जाता था, उनकी ये हालत हुई। पर इसमें कमज़ोरी भी दिसनायक को दिखाई पड़ती है, क्योंकि याद अगर करें तो इकहत्तर की जो उन्होंने आर्म स्ट्रगल की जेवीपीपी ने, जो इनका मूल धड़ है मूल धड़ है, उनकी रूट्स यहाँ पर है, इसके बाद दूसरों को उन्होंने जोड़ा है।
संगठन है हाँ मूल पार्टी है जो
तो उसमें 1971 में उन्होंने आर्म स्ट्रगल की कॉल दी थी और 1987 टू 89 भी आर्म स्ट्रगल की कॉल थी जेवीपीपी की। और उनके ये भी था को इंडिया को वो एक कॉलोनियल पावर के रूप में देखते थे और इसीलिए श्रीलंकन तमिल जो थे उनको भी वो मुखालफत करते थे।
लिट्टे का जी।
लिट्टे का तो था ही, पर श्रीलंकन तमिल्स की जो डिमांड थी भाषा को लेके, जिसको डेवोल्यूशन कहा जाता है श्रीलंका में, हमारे यहाँ प्रादेशिक राइट, स्टेट राइट्स कहते हैं जिसको, तो उसकी डिमांड को वो इनकार करते थे और कहते थे इंडिया की थोपी हुई है और सिन्हला भाषा ही भाषा होना चाहिए और दूसरी भाषा नहीं होना चाहिए।
जी। इनकार करते हम्म।
और अभी भी ये स्टेट राइट्स की, प्रदेश की राइट्स की बात उसको डेवोल्यूशन की भाषा में की जाती है। बट है ये कि फेडरल राइट्स कितनी होनी चाहिए, भाषा की राइट, धर्म की राइट, क्योंकि मुसलमान भी वहाँ ईस्टर्न प्रोविंस जो है, जहाँ पर भी उनको खास वोट नहीं मिला है इस इलाके में, तो उसको अगर देखें उसमें बल्कि प्रेमदासा का वोट मिला है उन जगहों पे, पर
जी। जी। हम्म। बुनियादी तौर पे इनको सिंहला प्रभुत्व वाली पार्टी सिंहला शावनिस्ट पार्टी के तौर पर देखा जाता है।
उनकी पुरानी पहचान थी, अब नहीं है मेरे ख्याल से।
अब उनको उसको तोड़ना भी ज़रूरी है।
पर अभी भी श्रीलंकन तमिल्स और श्रीलंकन के मुस्लिम पॉपुलेशन के रवैया इनके बारे में अभी भी एक प्रश्न चिन्ह के साथ ही है।
जी।
तो ये कैसे डेवोल्यूशन को टैकल करेंगे, स्टेट राइट्स को टैकल करेंगे, और कैसे तमिल्स को और मुस्लिम पॉपुलेशन ईस्टर्न प्रोविंस में करीब 40 परसेंट तमिल है और करीब पैंतीस सैंतीस परसेंट मुसलमान है, तो वो एक ऐसा है कि 80 प्रतिशत माइनॉरिटीज है वहाँ पे, तो वो कैसे वो टैकल करेंगे, कैसे एड्रेस करेंगे, ये सवाल है।
हम्म। जी।
पर ये कोई दो राय नहीं है कि पुराना ढांचा जिसको फ्यूडल और आ, क्या कहेंगे कॉम्प्रोदार फोर्सेस जो विदेशी पूंजी के साथ जुड़ा हुआ है, वो वो इस वक्त खत, काफ़ी कमज़ोर, ख़त्म हुए दिखाई पड़ता है।
हम्म। घुटना टेके हुए पॉलिसी। जी।
और दूसरी बात है कि ये जो अरगलिया के साथ जो आया है जो फोर्सेस, इसका इस वक्त राजनीतिक प्रवेश हुआ है रंगमंच में मेजर तरीके से।
हाँ।
और यही ये दोनों का दिसनायक और सजित प्रेमदासा का जो सेकंड आना, दोनों इस चीज़ को दर्शाता है। ये लोग दूसरे जो मूल थी, जो पुराने प्राचीन प्राचीन पार्टीज़
अभी तक जो हाँ जाने उनको इन्होंने एक तरह से ज़मीन दोस्त करने की तैयारी कर ली है।
तो किनको कहेंगे ऑनशियन रजीम, पुराने रजीम जो है वो ख़त्म हुआ है नहीं, ये भविष्य बताएगा, पर उसका एक कम से कम एक रंगमंच तो तैयार हुआ है इस चुनाव से।
कितना होंगे नहीं होंगे। जी। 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 एक सवाल जो उठता है कि भारत, क्योंकि जैसे ही एकेडी श्रीलंका के राजनीतिक पटल पर आते हैं, तब सवाल उठता है कि भारत का रिश्ता क्या होगा, क्योंकि अभी तक भारत के रिश्ते जैसे बांग्लादेश में शेख हसीना के साथ है, वैसे ही यहाँ विक्रम सिंघे और राजपक्षे के साथ उससे पहले अच्छे माने जा रहे थे। तो ये जो इक्वेशन है कि उनको पहले बुलाया गया था, ये तस्वीर भी उसी समय आई जब ये जीत कर बाहर आ गए थे। विदेश मंत्री, भारत के विदेश मंत्री जयशंकर के साथ बैठे हुए हैं।
चार पाँच महीने पहले की बात।
हाँ, फरवरी के करीब ये इनको बुलाया गया। तो क्या भारत ने ये भाप लिया था कि कुछ ऐसा होने वाला है?
कम से कम उसकी तैयारी तो कर रखा था, साफ है इस तस्वीर से कि अगर ये जीतते हैं तो एक संबंध बनाना ज़रूरी है। तो जिसको कहते हैं कि टी लीव्स पढ़ना, तो <laughs> पहले से ही इन्होंने अंदाज तो किया ही था। इसीलिए क्योंकि आप एक ऑपोजिशन लीडर को इस तरह से फॉरेन मिनिस्टर मिल रहा है, इनवाइट कर रहा है, तो लगता है कि एक समझ था कि इस होने वाला है।
इनवाइट कर रहे हैं। जी। अब
तो लोग कहते हैं कि क्योंकि ये मार्क्सिस्ट है तो चीन के साथ जाएँगे। हकीकत तो है दिसनायके उस वक्त भी मिलके ये बतला दिया था कि उनका पक्ष जो है चीन नहीं है, भारतवर्ष नहीं, उनका पक्ष श्रीलंका है।
श्रीलंका है।
और वही उनके सामने चैलेंज है, क्योंकि दोनों महादेशों को एक हिसाब से चीन और भारतवर्ष दोनों के साथ लेके ही चलने पर चलना पड़ेगा, क्योंकि उनके सामने अभी भी आर्थिक संकट बहुत बड़े पैमाने है और जो ही जो भी इस इलेक्शन को ड्राइव किया।
जी, श्रीलंका भीषण कर्जे में है। आपने ज़िक्र किया कि अब सबसे बड़ा जो संकट है, और यह तस्वीर जो है, ये जो ग्राफ्स हैं, यह बता रहे हैं कि श्रीलंका और दिसानायके एकेडी के पास जो चैलेंज है वो इतना बड़ा है कि निपटना बड़ा मुश्किल होगा उनके लिए।
इस आर्थिक संकट से निकलना तो मुश्किल है, पर साथ साथ हमें देखना पड़ेगा कि इसको निकलने के लिए इनको क्या क्या करना पड़ेगा, कौन कितना मदद कर सकते हैं, वो भी देखना पड़ेगा। तो पहली बात मैं इस जो पिक्चर है उस पर आपको ये चीज़ों पे नज़र डालना चाहता हूँ।
जो पाई चार्ट है।
पाई चार्ट ये श्रीलंका सरकार की है, हमारी नहीं है। तो इसमें देखेंगे मार्केट बोरोइंग जिसे कहते हैं, इनका ऋण टोटल अमाउंट जो है ये करीब तीस चौंतीस करोड़ के लग पैंतीस बिलियन डॉलर है। पैंतीस बिलियन डॉलर में करीब करीब पंद्रह बिलियन डॉलर, करीब चालीस परसेंट मार्केट बोरोइंग्स, मतलब foreign banks, foreign institute, financial institutions western उनके पास है। कर्जा सबसे ज़्यादा, और वो कर्जा का आपको ब्याज देना पड़ता वो सबसे ज़्यादा होता है।
ब्याज देना होता है।
इसके बाद है अगर जिसको मल्टीलैटरल एजेंसीज कहेंगे, जैसे वर्ल्ड बैंक है और आईएमएफ तो बाद में आता है, वर्ल्ड बैंक है और एशियन डेवलपमेंट बैंक है, इनको दोनों को मिला के वहाँ पर है मल्टीलैटरल एजेंसीज करीब साढ़े नौ बिलियन डॉलर्स उनकी है।
आईएमएफ है, नौ फीसदी।
और इसके बाद आता है बाईलैटरल, जो चीन, इंडिया, जापान और दूसरे देश भी है।
जापान सबसे ज्यादा चीन का है, पैंतालीस
सबसे ज़्यादा चीन का है, करीब
पैंतालीस फीसदी चीन का है, जापान का हाँ पच्चीस फीसदी,
परसेंटेज इसका आपसे, ठीक है। तो ये देखिए आपका बाईलैटरल दस point ten point two six billion dollar है, इस पे पैंतालीस परसेंट चीन की, पच्चीस परसेंट वन फोर्थ करीब जापान की, और हमारा सिर्फ टेन परसेंट है।
दस फीसदी
तो हमारा ज़्यादा कर्जा नहीं है श्रीलंका के दिया हुआ, और दिल श्रीलंका को दिया है जो हमने, चीन का है ज़्यादा और जापान का है। और मुझे जो लगता है चीन, जापान, हिंदुस्तान तीनों का कोशिश होगा कि किसी तरह श्रीलंका को स्टेबलाइज कराए। यहाँ पर कंपटीशन के राजनीति अगर कोई करेगा तो मेरे ख्याल से गलत होगा, क्योंकि श्रीलंका को स्टेबल सरकार और एक स्टेबल स्टेबल इकोनॉमी सबके हित में है, सबके हित के लिए है।
हित के लिए है।
इसीलिए यहाँ पर जियो politics के ज़्यादा इस वक्त जियो इकोनॉमिक्स करने की ज़रूरत है। कैसे श्रीलंका को इस क्राइसिस से निकाले। मेरा ख्याल से 2027 तक इनको छूट मिली हुई है, जहाँ पर सिर्फ ब्याज चुकाना पड़ेगा, असल नहीं चुकाना पड़ेगा। तब तक अगर इकोनॉमी स्टेबलाइज नहीं होता तो और एक बार श्रीलंका संकट की तौर जाएगा। तो इसीलिए दिसानायके का नया कैबिनेट अगर बनता है क्या होगा, वो क्या नीति अपनाएंगे, कैसे आगे ले जाएंगे, ये चैलेंज है।
किस तरह से इस चैलेंज से लड़ेंगे। जी
और मेरा समझ ये है कि चीन, जापान, इंडिया जो एशियन पावर्स है उनका सबके एक स्टेक होगा श्रीलंका को स्टेबलाइज करने में, अपना कंपटीशन न करने।
जी, श्रीलंका के बाद अब हम चलेंगे दुनिया के उस हिस्से में जहाँ पर बहुत तेजी से युद्ध फैल रहा है, इजराइल का हमला लगातार जारी है लेबनान पे, हमने पिछले इशू में भी आपसे चर्चा किया था। इस समय स्थिति और भयावह है। सारे लोग कह रहे हैं दुनिया के कि यहाँ पर फुल स्केल युद्ध हो सकता है, अमेरिका कह रहा है, लेकिन युद्ध है और इजराइल का जो खूनी मंसूबा है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा।
इस पे विशद डिस्कशन करने का, करने के लिए वक्त लगेगा। बड़े संक्षिप्त में लेबनान में इसराइल के पुराना अटैक्स रहे हैं और एक वक्त था कि इसराइल ने यहाँ पर लेबनान में घुस के कब्जा किया था साउथ लेबनान को। उन्होंने पहले पैलेस्टीनी जो कैंप्स थे जहाँ पे मिलिट्री वहाँ से चले गए थे, उन कैंप्स में घुस के और फोर्सेस के साथ बड़े पैमाने पे एट्रॉसिटीज़ किया था, जिसको शाबरा शटीला के मैसेकर के नाम से लोग जानते हैं। 1982 में मेरे ख्याल से हुआ था। और उसके बाद सदर्न लेबनान पे वहाँ पर उन्होंने अपने फौज रखे और उसके साथ कुछ ऐसे फोर्सेस लेबनान को शामिल किया था जो उनके साथ थे। तो ये लड़ाई हिजबुल्लाह का उदय उसी से होता है। इस लड़ाई में वहाँ पर अमाल करके एक पार्टी थी जो शियास की थी और वहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी थी, लेबनान की कम्युनिस्ट पार्टी, दोनों आर्म स्ट्रगल किया था और उस आर्म स्ट्रगल से हिजबुल्लाह वहाँ पर एक फोर्स बन, बन के निकलते हैं और अल्टीमेटली वहाँ से साउथ लेबनान से विड्रॉ करते हैं और दोबारा आते हैं 2006 में। इन्होंने फिर आए थे अंदर और लिटनी नदी तक वो जाने की कोशिश किए, तब हिजबुल्लाह ने उनको रोका था, संघर्ष हुआ था और उस लड़ाई में इसराइल को पीछे हटना पड़ा। तो ये हिजबुल्लाह और इसराइल की लड़ाई पुरानी है।
जी।
लेबनान पे इन पर अटैक बार बार हुआ है और वो भी लेबनीज जनता इससे वाकिफ़ है। तो इस बार जो लड़ाई है शुरू हुआ था Gaza से और Gaza के समर्थन में हिजबुल्लाह वहाँ पर बमबारी भी किया था और कहा था अगर आप इसको नहीं छोड़ेंगे Gaza को तब हमारी एक कार्रवाई रहेगी, लगातार रहेगी, और ये भी उसका जवाब देते रहे।
लगातार हम करते रहेंगे।
तो बड़े पैमाने जो इस बार हुआ है कि पेजर को उन्होंने सब किसी तरह से उनकी सप्लाई चेन को, उसमें मैं डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ, सप्लाई चेन को कॉम्प्रोमाइज़ करके पेजर्स का विस्फोट कराया, जिससे करीब पच्चीस सौ लोग घायल हुए और कभी करीब तीन सौ चार सौ लोग मरे उसमें।
जी। विस्फोट करा है।
इसके बाद उन्होंने बमबारी शुरू की।
जी।
इसको पेजर्स के साथ साथ और भी चीज़ें की वो सब किया।
वॉकी टॉकी किया, सोलर किया और अब वो फुल स्केल युद्ध की तरफ़ बढ़ रहा है।
अब जो है वहाँ पर बमबारी चल रहा है, अभी भी अंदर नहीं आया।
जी। हालाँकि वो बार बार धमकी दे रहे हैं कि हम घुसेंगे अंदर।
धमकी दे रहे हैं, आए नहीं अंदर, वो लगातार बमबारी कर रहे हैं।
हम्म।
और लेबनान की बेरूत जो राजधानी है वहाँ बमबारी करके उन्होंने कुछ की फिगर्स को हिजबुल्लाह को मारा है।
मार रहा है।
तो ये उनको लगता है इस तरह से हिजबुल्लाह शायद घुटना टेक देगा और हम जीत घोषणा घोषणा करके हम कहेंगे हम जीत गए अब।
हम्म। हम्म।
पर Gaza का अभी भी जेनोसाइड जारी है और वहाँ भी अभी भी कोई युद्ध विराम का कोई संभावना नजर नहीं आता।
जेनोसाइड जारी है। जी।
अब लेबनान और एक फ्रंट खोल के यहाँ युद्ध विराम की बात हो रही है।
हम्म।
दोनों चीज में अमेरिका और यूरोपियन पूरी यूनियन पूरी तरह से शामिल है, क्योंकि 20 बिलियन डॉलर की इनको आर्म्स मिला है अमेरिका से इस जंग को कंटिन्यू करने के लिए। उसकी अगर वो कंटिन्यूएशन ना हो, वो समर्थन ना रहे, तब ये युद्ध एक दो दिन में, दो हफ्ते में, तीन हफ्ते में खत्म हो जाएगा।
चल नहीं सकता। हम्म। और इसी बीच ये भी हमने देखा है।
हाँ, ये मैप जो दिखाता है, दिखाता है कि हिजबुल्लाह की लेबनान से जो अटैक्स है, इसका दायरा कितना है और वो काफ़ी अपने क्या कहेंगे बॉर्डर्स के पास ही कर रहे हैं। ये सब मिलिट्री कैंप्स है इस वक्त, क्योंकि यहाँ से आम जनता यहाँ से जा चुकी है। अस्सी साठ से अस्सी हज़ार लोग यहाँ से शिफ्ट कर दिए गए हैं और यहाँ पर अभी भी लोग हैं, पर आप देख सकते हैं बड़े पैमाने पे वहाँ पर बमबारी जारी है। इनका कहना है कि घर में सबके मिसाइल लॉन्चर्स है, कोई बेवकूफ़ है अपने घर में मिसाइल लॉन्चर रखेगा।
अपने घर में रखेंगे।
वहाँ पर जंगली इलाका है, पहाड़ी इलाका है, वहाँ पर मिसाइल लॉन्चर्स हैं, पर वहाँ पे इसराइल पहुँच नहीं पा रहा है, तो वो सिविलियन बमबारी ही ज़्यादातर कर रहा है।
जी।
तो इसीलिए जो आप आप जो जिक्र कर रहे थे, यूनाइटेड नेशंस पे इसकी बातचीत हो रही है।
जी। और यहाँ पर वो कह रहे हैं कि ये दूसरा Gaza बन सकता है और hell is breaking loose in Lebanon, सारी बातें चल रही हैं, लेकिन नकेल कसना या इजराइल को टेरर स्टेट डिक्लेयर करने के लिए कोई तैयार नहीं है।
नहीं, देखिए, तैयार तो बहुत सारे हैं, ऐसी बात नहीं है, कर रहे हैं, रिलेशंस तोड़ रहे हैं, वो सब तो है। सवाल है कि security council में आपको ये रेजोल्यूशन पारित करने के लिए आपको वीटो डालेंगे। वीटो कौन डालेगा?
जी।
अमेरिका है, ब्रिटेन है, ठीक है ना, फ्रांस है, तीनों आपको ये डालने के लिए तैयार है।
अमेरिका। लेकिन ये बताइए प्रबीर कि जब बाइडन यानी अमेरिकी राष्ट्रपति ये कह रहे हैं कि लेबनान में फुल स्केल युद्ध अगर होता है तो बहुत ही खौफनाक होगा, इसराइल को नहीं करना चाहिए, लेकिन जवाबदेही कहीं किसी की नहीं बन रही, इसराइल जो चाह रहा है वो कर रहा है।
देखिए, कहने की बात और करने की बात है। कहे कुछ भी है ले आप, कर क्या रहे? कर तो रहे हैं, आप बोले आर्म सप्लाई हम रखेंगे, जारी रखेंगे, फाइनेंशियल एड हम देते जाएंगे। तो ये कहने की बात होती है, करना साफ दिखा रहा है कि वो इसराइल जो भी करेगा अमेरिका उसके साथ है। और इस चुनाव में भी चाहे वो हैरिस हो, कमला हैरिस हो, चाहे ट्रंप हो, दोनों इसराइल को पूरी तरह से समर्थन कर रहे हैं। वही चीज़ कीर स्टार्मर जो यूके का प्राइम मिनिस्टर, वो भी यही कह रहे हैं। तो एक साफ है कि वेस्टर्न पावर्स को जो कहेंगे तीसरी दुनिया की मौत दिखाई नहीं पड़ता
और ज्यादा कुछ परेशान भी नहीं होते हैं,
दिखाई नहीं पड़ता। उनको लगता है इजरायली कुछ मर रहे हैं, मरे हैं, ये गलत बात है। इसराइल को इसको तो लेके आगे चल सकते हैं, पर ज़्यादा नहीं करना चाहिए। तो ये कितना करें ना करें इसकी बहस वो करते हैं, इस बात की नहीं करते हैं क्या सही है क्या गलत है। क्यों टू स्टेट सोल्यूशन जो अमेरिका ने अगुवाई की थी, जिसकी कैंप डेविड एग्रीमेंट हुआ था, उसके बाद आज भी न कि नाकाम है। इसराइल कहा है हम इसको मानते नहीं है और इस पर कोई इनका कोई टिप्पणी नहीं है, कोई रिस्पांस नहीं है, बल्कि उनका एक ही रिस्पांस है, इसराइल को आर्म्स देना और दूसरी तरह से समर्थन करना।
मानते नहीं हैं। जी जी, तो हम इस पे अपना चर्चा में आगे भी बने रहेंगे।
सवाल तो ये है।
आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। कितने गहरे दुख की बात है कि दुनिया का एक हिस्से में लगातार जेनोसाइड चल रहा है, लगातार हमले चल रहे हैं और दुनिया मूक दर्शक बनकर देख रही है। इजराइल जिस तरह से फिलिस्तीन और Gaza को तबाह करने के बाद लेबनान को दूसरा Gaza बनाने पर उतारू है, इसके खिलाफ अगर आवाज नहीं उठी तो यह जो पूरा पश्चिमी एशिया का इलाका है यह एक भीषण युद्ध में चला जाएगा और इसकी कीमत हम सबको चुकानी होगी। इन तमाम मुद्दों पर हम लगातार आपसे बात करते रहेंगे। देखिए, लाइक करिए, शेयर कीजिए न्यूज़ क्लिक और पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।